आपका रादिका मेकूबर्स में दिचति पाथ ही आज आपको बतानी चाह देहीं हूं कि आप सारी के साथ में अपने आपको कैसे तयार करें वही कम से कम प्रोडक्ट में जो भी प्रोडक्ट आपके पास एपलेबल हों उनको आप यूज़ कर जाये और सब ऐसा मेकप होगा यह गाइस कि जिसकी भी नजर आप पर पड़ेगी वह आपको देखता ही रह जाएगा तो आप देख रहा है इस टाइम मैं सिर्फेस बॉस करके आई हूं सारी बेर मैंने कर ली है और जो भी मुझे करना था साथ में हलका सा मैंने कर लिया है अब क्या करना है मुझे इस गर्मिया है जैसे गर्मियों का सीजन चल रहा है तो गाइस फेस पर टॉनिंग करनी बहुत जरूरी है तो टॉनर यूज कर रही हूं मैं यहां पर पायो फ्रेस का यह टॉनर बहुत ही अच्छा है अब इसको थोड़ा हम सूप में देते हैं अब यहां पर आप लिप पे अपने कोई भी लिप बाम लगा लीजिए अच्छे से लिप बाम लगा लेजिएगा अब जैसे अगर आप दिनमे मेक आप पर रहे हैं तो आपको day cream लगानी और अगर आप night में तयार हो रहा हैं तो आपको night cream लगानी है मैं यहां पर day cream लगा रही हूं मेरी क्रीम में SPF 20 भी है यह में लगानी है अच्छे से एक लिए आपकी मॉस्वाइजर का काम करेंगी और इस संद्र प्रोडक्शन भी देगी आपको अब बार ही आते हैं प्राइमर की प्राइमर या अलोविरा जैल आप जो भी लगाना चाहें वो आप लगा लेजिए अब बार है और इसको लगाने के बाद में आपको थोड़ा सा वेट करना है दो मिनट का यह ड्राइब हो जाए इसके बाद में आपको आगे का प्रोसेस शुरू करता है अब इसके बाद में आपको कोई भी फांडेशन बीबी सी सी जो भी आप यूज करते हूं जो भी आपके पास एबलेबल हो वो आप यूज कर लीजिएगा देखें मेकप करना बहुत ही आसान होता है बस आप उसको राइट वे में करिएगा यह नहीं आपने कुछ वी चीज जब लगा ली प्रॉपर और देखें सही रास्ते चाहेंगे तो आपको मंजिल तक जरूर पहुँचे अगर आप step to step आँगे बढ़ेंगे तो आपका मेकप बहुत ही अच्छा रिजल्ट जो आपको मिलेगा आपने मेकप बहुत ही अच्छा मिलेगा मेरे चैनल पर आपको हर तरह का मेकप देखने को मिलता है तो आप अगर चैनल पर मेरे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर करिएगा और प्ले लिस्ट में जाके हर तरह तरह के लुक मैं आपको दिखाती रहती हूँ उनको देखिएगा और मेकप को सीखिएगा इसको अच्छे से आपको अपने फिंगर टिप से ब्लेंड कर देना है यह हो गया अब हलका सा कंसीलर आपके पास में जो भी अबलेबल हो वो ले लीजिएगा लाइट कलर में अगर कंसीलर अबलेबल नहीं है तो लाइट कलर में जो भी फाउंडिशन आपके पास में अबलेबल है उसको आप लेके हलका सा अपना अंडर आई के नीचे बहुत लाइट ही रखिएगा क्यूंकि कंसीलर अगर आप ज्यादा लगा लेंगे तो फिर आपको लाइन वाली प्राबलम फेस पे देखने को मिल सकती है अब इसको अपरी फिंगर की हलक से हलका सा फ्लेइन कर दीजे डब डब करते हुए पस ज्यादा नहीं करना है नहीं ज्यादा आपको पलर्टिक करना है देखें अगर आप लोग कुछ और भी सीखना चाह रहें मेकप के बारे में तो वो हमें बताया करें तो हम आपको कोसिस करेंगे कि वही चीज आपको सिखा सकें अब यहां पर पोरी भी फेस कॉड़र या कॉंपेक कॉड़र लेके आप उसको अच्छे से बेस जो भी आपने लगाया है इसको सेट कर दीजिए अब देखेंगा यहां पर आप इसके बार में बीबी सीसी फार्मलेशन या जो भी आप लगाते हैं जो भी क्रीम आपको सू में बहुत ज्यादा अगर आपको प्रॉब्लम होती है तो मेकप शुरू करने से पहले आप अपने फेस पे जैसे फेस को बॉस कर लिया आपने फिर उसके बाद में अपने पेस पे अच्छे से आइस क्यूब्स लेकि रख कर दीजिए उसको फिर पहुचिए गा मत फेस को अपने मेकप को शुरू कीजिए तो स्वैट की प्रॉब्लम जो है वो देखिए रुपती तो नहीं है बट हां काफी हद तक कंट्रॉल हो जाती है यह हो गया अब हमारते हैं आखों पर अपने आइब्रो पर उसके लिए सिर्फ आपको अपने आइब्रो को फिल कर लीजिए मैं आपको तरह तरह से आइब्रो फिल करना मैंने आपको सिखाया हुआ है तो आप जिस चीज में कंफर्टेबल हो गए हूं उसको यूज करके अपना आइब्रो को फिल कर लीजिए देखिए बस हलका सा करना है इससे थोड़ा सा से निखर के आजाए मैं आपको साइब्रो यह हो गिया अब हम आखों में अच्छे से काजल लगाएंगे काजल हमेशा वो चूज करिएगा आप जो फैले नहीं अगर आप अच्छी कॉन्टी का काजल चूज करते हैं तो गर्मियों में आपको यह प्रॉब्लम नहीं हाए कि बागी में आपको कही तरह की ट्रिक तो बताती ही रहती हूं बर्टुक क्वाल्टी भी मैडर करते हैं तो आप अच्छे से अच्छा काजल ही उच करें अगर आप को समझ नहीं आ रहा है तो आप कमेंड सेक्षन में जाके मुझसे पूछेगा मैं आपको रिप्लाइज जर यह हो गया अब हलका सा काजल लगाने के बाद में वही पॉडर वाला पॉप लेके आपको इस तरह से ड्राय कर देना है इकतम से यहां पे आप यह अगर इसमें कमफरटेबिल नहीं है तो आप यह बटका भी यूज कर सकते हैं उसमें पॉडर लेके और अच्छे से चला द बूल्ग अबल्का साथ में को फोत network बटकी बटराईंटर यहां पॉडर गया हाओरिधक नगर भी जग milliseconds सुडर में हाँ़ में अबल्का अल्का भी 10 त 29 और वही ब्रस लेके हल्का असा मीचे की साइट भी करते चाहिए जिसे गाज़ जो आपने लगाया है वह आपका अच्छे से स्ट हो जाए जाएट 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 कि यह देखेगा इसमें फ़ल पर आ गया है अब से प्रोसेस आपको वही इसमें भी करना है कि नीचे की साइड आपको ब्रेंड कर देना है अच्छे से हो गया सिफ आई का जो उपर वाला भाग है उसको हमें हलका से सेफ में लेके आना है बस और कुछ भी नहीं करना है क्योंकि गर्मिया है अगर हम बहुत जादा है भी मेकप पड़ते हैं और अगर इसे हम कहीं पूजा पार्ट वगरे कर रहे हैं और वहां पर पसीरे की प्रॉब्लम अगर होती है तो फिर मेकप बहुत ही गंदा लगता है अगर आप इस तरह से मेक अप करेंगे तो आपको बिल्कुल भी प्रॉप्लम नहीं आने वाले अब हम यहां पर ब्लस के लिए क्या यूज करने वाले हैं यह भी एक ट्रिक है आपको हल्का सा अपना रैट कलर का लिपिश्टिक लेके इस तरह ऐसे अपने इसी एरिया पर हल्का सा लगा के इसको बिल्कुल अच्छे से ब्लेंड कर देना है और आप देखिएगा आपको एकदम से ब्लस वाला लुप मिल जाएगा जरूरी नहीं है कि आपके पास हर सावान है आप तब भी मेकप कर सके आप अगर हमसे जुड़े रहेंगे तो हम आपको तरह तरह के ट्रिक लेके आते हैं जिससे हम आपको बताते हैं कि आपको के पास जो भी सामान है आप उससे कैसे अपने मेकप को कर सकते ही यह देखिए यह अच्छे से प्लैंट हो गया अब इस पे क्या करेंगे हम हलका सा फेश पॉटर लगा देंगे जिससे यह नेचरल लुक में कनबर्ड हो जाए यह बहुत ही प्यारा लुक लगता है हो गया अब बारी आती है लिपकी लिपाफ हमने पहले लगाई लिया था अब आप लेनर से से देंगे लाग लिपिश्टिंग किसी भी कलर की फिल कर दीजिए हुआ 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 है कि अचल गज़ुआ है जब आप इस्टेप आगे बढ़ते हैं और अगर आप यह सोचें कर भी है मुझे फेस्टे कुछ नहीं लगाना है तो वह अलग देखता है और अगर आप प्रॉपर वे में में अपड़ने हैं तो वह फेस का लुक आपको अलग ही देखने को पेखत यह हो गया अब हम को यह अच्छी से बिंदी लगा लेंगे जो भी आपको पसंद हो और जब हम साड़ी पहन रहे हैं तो हम सिंदूर को कैसे भूल सकते हैं मैं जब भी साड़ी पहनती हूं तो सिंदूर अच्छे से लगाना पसंद करती हूं यह हमारा लुक यहां पर कंप्लेट होता है आप बालों को अपने अच्छे से चोटी अगरा चूड़ा चोबी करना चाहें जिस तरह का आपके पास टाइम हो उस तरह से अब यहां पर बहुत चलूरी काम जो आप सब को करना है क्या करना है अपनी मेकप को सैट करना है उसके लिए आप कोई भी सेटिंग मेकप सैटिंग स्प्रे ले सकते हैं और आपके पास में कुछ भी नहीं है तो फाइनली रोज वाटर का स्प्रे करके आप उसको ड्राय हो अगर आप प्रॉपर वे में करते हैं तो आपका मेकप बहुत ही अच्छा होने वाला है और जब भी आप रोज बॉटर या सैटिंग स्प्रे का यूज करें मेकप के बाद में तो आपको थोड़ा सा दूरी से करना है एकदम से पास से को नहीं करना है और उसको नेश्रों आपको यह मेरा वीडियो पसंद आया होगा और अगर पसंद आया है तो लाइक करेगा और चनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मन बूलेगा और नीचे चो बैल आइकन है उसको प्रेस जरूर करिएगा साधियों का सीजन चलना है मेरे चैनल पर तरह तर दिखने को मिलने वाले हैं मेरे चैनल पर तरह तरह के प्रोड़क का रिव्यू में ले के आती हूँ और पालर के बारे में चानकारी तुम्हें आपको डीपी देने ही वाली हूँ जो कि आपको मिल रही है दीरे दीरे तो गाइस इस राट का मेकोबर्स पैमली को बहुत बूलिएगा गाइस मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में टेक केर लब यू बाबाइए